मेश राची, छोटी यात्रा के योग आपके लिए फिलहाल बने हुए हैं धन का लाब होगा आपको, कोई शुब सूचना इस समय आपको प्राप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशक मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशब राशी वैवाहिक जीवन में सुधार होगा नौकरी में आपके बेहतरी होगी इस समय आप कोई संपत्ती खरीज सकते हैं खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 80 प्रतिशक बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी परिवार का सहियोग मिलेगा कारोबार में आपको लाब होगा काम की रुकावट आपके दूर होगी माता लक्षमी की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 प्रतिशक सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी, व्यर्थ का तनाव आपको हो सकता है चिन्ताएं परेशान कर सकती है धन के खर्चे इस समय आपके बढ़े रहेंगे यात्रा में अगर आप सावधानी रखें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा सफेद मिठाई का अगर आप दान कर दें तो दिन के मुश्किले बहुत हद तक कम हो जाएंगे शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा सिंगराशी मानसिक तनाव आपका कम होगा धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं संतान पक्ष की उन्नती होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी परिवार में खुशहाली आएगी संतान पक्ष से आपको सुख मिलेगा सिक्षा पृतियोगिता में सफलता मिलेगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुला राशी मुकदमों के मामले में आपको सफलता की प्राप्ती होगी कोई शुब समाचार मिलेगा आपको आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा माता लक्षमी की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा ग्रे और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिश्यक राशी कर्ज का लेंदेन ना करें संतान पक्ष से तनाव हो सकता है लिखा पढ़ी में सावधानी बनाए रखें सफेद मिठाई का दान कर दें तो दिन के मुश्किले कुछ हद तक कम हो जाएंगी शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा धनुराशी मान सम्मान मिलेगा आपको मनो रंजक यात्रा के योग बन रहे हैं करियर में सफलता की प्राप्ती होगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी बड़े आर्थिक लाब का योग बनता है इस समय अच्छे पैसे का लाब होगा हालाकी काम अधिक तो रहेगा लेकिन अच्छी बात ये है कि आपका स्वास्थ्य बेहतर होता जाएगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा कुम्भराशी कारोबार में फाइदा होगा परिवार में प्रसन्नता आएगी जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा खाने की वस्तुका अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी स्वास्त का ध्यान बनाए रखें जल्दबाजी में निरड़े ना लें हाला की पिता के सहयोग से आपको लाब होता दिख रहा है किसी निरधन व्यक्ति को सफेद मिठाई का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा गुलाबी और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भागे थोड़ा कम रहेगा एस्टो तक आपकर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक आप और चुटकी में जड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से